तो आज हम इस old gown गरी उज़ करके new designer dress बनाएंगे तो सबसे पहले हमें center की सिलाई को open करके body and skirt part को अलग कर लेना है तो देखें यहां gown के bottom part में extra fabric को fold किया है तो इस सिलाई को हमें खोल लेना है यहां मैंने center की सिलाई को open करके skirt and top part को अलग कर लिया है और bottom से भी इसकी सिलाई open करके इसमें press कर लिये है अब यहां bottom से इसे double fold कर लेंगे यहां हम elastic के उस करेंगे तो hip measurement के according mark कर लेंगे marking से इसे cut कर लेंगे belt बनाने के लिए measurement के according lining and main fabric की cutting कर लेंगे अब यहां पूरी गुलाई में सिलाई लगा लेंगे सिलाई लगाने के बाद half inch fold करते हुवे सिलाई के उपर एक बार और fold करते हुवे सिलाई लगाएंगे देखिए हैं मैंने सिलाई लगा ली है यहां पर जो हमने थूड़ी जगा छूड़ी थी वहां से हम elastic को insert कर लेंगे यह jacket का back part है और यह front part के दो पीस है अब यहां हम jacket के bottom part में ruffle add करेंगे ruffle को stitch करने के बाद दोनों parts के right side एक दूसरे को मिलाते हुए रखेंगे और shoulder join कर लेंगे neck को extra party से hem कर लेंगे